आपका हमारे YouTube channel पे स्वागत है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो Like करें, Share करें और Subscribe करना ना भूलें। आज की कहानी है jadui Sone Ki Bakri.
एक गांव में सोहम नाम का एक ज़मींदार रहा करता था। उसके परिवार में उसकी बीवी रोमा और बेटा सौरभ थे। सोहम बेहद दयालु और मददगार इंसान था। वो दान धर्म में मानता था। रोमा भी सोहम को हर काम में सहकार्य करते हुए प्रोत्साहन करती थी। जो कोई उनके घर मदद मांगता, वे दोनों बिना जांच पड़ताल या सवाल किए बिना ही उनकी मदद कर देते थे। उनके पास काफ़ी बकरियां हुआ करती थी। वे उनका बहुत ख्याल करते थे। वे मानते थे कि जितनी दूध की ज़रूरत है उतना ही निकालना चाहिए, बाकी उनके बच्चों के लिए छोड़ देना चाहिए। माँ दूध तो अपने बच्चों के लिए ही देती है। पर वही कुछ लोग सोहम और रोमा के अच्छेपन का गलत इस्तेमाल करते थे। वे उन्हें झूठ बोलकर उनका लाभ उठाते थे। एक दिन करण नाम का एक आदमी सोहम के पास आकर बिलख बिलख कर रोने लगता है और कहता है कि उसके व्यापार में भारी नुकसान हुआ है और अब उसके खाने के भी लाले हो गए हैं। वो सोहम से उसकी बकरियों की मांग करता है। सोहम दयालु करण के झूठ को नहीं समझ पाता और उसे अपनी बकरियां दे देता है। इसी चलते सोहम और रोमा अपनी सारी संपत्ति बांट देते हैं और एक कुटिया में रहने चले जाते हैं। वहाँ करण बकरियों का बिल्कुल ध्यान नहीं रखता, उन्हें खाने को भी ठीक से नहीं देता और भूख से जब वो हिनहिनाने लगते तो उनकी पिटाई भी करता था। एक दिन वो उसके नौकर से कहता है, ये बकरियों में से जो अच्छा दूध देती है उन्हें रख लो, बाकी बकरियों को कसाई को दे दो। उनके नौकर को उन बकरियों पर दया आती है और वो उन्हें कसाई को ना देकर गांव के बाहर छोड़ आते हैं। वही कुछ दिनों बाद सोहम और रोमा को उनकी कुटिया के बाहर वो बकरियां दिखती हैं। वे बेहद खुश हो जाते हैं और उन्हें गले लगाने लगते हैं। उतने में एक बकरी सोने की बन जाती है। ये देखकर सोहम और रोमा अचंभित हो जाते हैं। कुछ बकरियां पैसे की और कुछ हीरे जवाहरात की बन जाती हैं। उनमें से एक बकरी कहती है, सोहम और रोमा, तुम दोनों बेहद भोले हो। बाकी दुनिया वैसी नहीं जैसी तुम समझते हो। जिसे सच में ज़रूरत हो उसकी ही मदद करनी चाहिए। झूठे लोगों की मदद करना भी एक अपराध है।
ऐसा बोल के सोने की बकरी सोना, पैसे की बकरी पैसा और हीरे जवाहरात की बकरी जेवर देने लग जाती है। सोहम और रोमा को अपनी गलतियों का एहसास होता है और वो सब संपत्ति उठा के पहले जैसे महल में चले जाते हैं और सच में जिन्हें ज़रूरत हो उनकी ही मदद करने लगते हैं। जब कभी संपत्ति समाप्त होती है, वे बकरियों को प्रणाम करके मांग लेते और बकरियां भी उनकी मदद कर देती। जब ये बात करण को पता चली, तब वो रात को चुपके से बकरी चुराने आ गया। तभी एक एक कर बकरियों ने उसकी खूब पिटाई की। तब वो घबरा के वहाँ से भाग गया। सोहम ने जाके करण से बची हुई बकरियां भी वापस ले ली। फिर सोहम और उसका परिवार सच में ज़रूरतमंद लोगों की सहायता करते हुए खुशी से जीने लगे। Thank.